Black Board Education की तरफ से आप सभी की होली की हार्दिक शुभकामनाएँ। इसमें हम आपको बताएंगे कि होली का त्यौहार क्यों महत्वपूर्ण है और इसको कहाँ कहाँ मनाया जाता है, किस तरह से मनाया जाता है, इसका वैज्ञानिक कारण क्या है। तो देखिएगा कि होली जो है यह, इसको हम कह सकते हैं कि यह एक मौसम के बदलाव पर आता है, बसंत ऋतु में आता है, ठीक है। और इसको यह भी कह सकते हैं ये एक प्रकार का फसली त्यौहार है। होली का त्यौहार साल में उस समय मनाया जाता है। अब आपको बता दें कि कब मनाया जाता है। यह चैत मास के जो हिंदी महीना के कैलेंडर के अनुसार जो है चैत मास के प्रथम दिन मनाया जाता है और उसके एक दिन पहले फाल्गुन मास के पूर्णिमा को holika dahan मनाया जाता है। इस मौसम में बदलाव के कारण लोगों में जो है आलस की भावना होती है, आलस आने लगता है, चूँकि ठंडे मौसम जो है गर्म की ओर रुख करना शुरू कर देता है, जिससे लोगों में थकान और सुस्ती का महसूस होने लगता है। इसको दूर करने के लिए लोग गीत गाते हैं, घूमते हैं, उसके बाद जो है ज़ोरों से गाना गाते हैं, बोलते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ होली के मौके पर लोग घरों की सफाई भी करते हैं और इसमें धूल, गर्दा, मच्छर, कीटनाशक, कीटाणु जो है साफ हो जाते हैं, जिससे घर साफ रहेगा, पर्यावरण जो है साफ हो जाता है आसपास के, जिसके कारण जो है सुखद एहसास होता है हमारे जीवन को, ठीक है। उसके साथ सकारात्मक ऊर्जा हमें मिलती है। इस तरह से यह काफ़ी महत्वपूर्ण त्यौहार है। बसंत के मौसम का माध्यम तापमान शरीर के मन को भी प्रभावित करता है और मन में आलस पैदा करता है। इस अवस्था में अग्नि की परिक्रमा करके नाचने गाने का भी स्वस्थ लाभ मिलता है। यह त्यौहार प्राचीन काल से लोकप्रिय है, जिसे प्यार इसे प्यार का त्यौहार, रंगों का त्यौहार, बसंत का त्यौहार भी कहा जाता है, ठीक है। बसंत ऋतु जो है खुद ही ऋतुओं का राजा कहा जाता है, जिसमें उमंग भरा रहता है। बसंत का अर्थ ही होता है उमंग। यह मुख्य रूप से भारतीय उपमहाद्वीप में मनाया जाता है और दक्षिण एशियाई प्रवासी के माध्यम से एशिया के अन्य क्षेत्रों और पश्चिमी दुनिया के हिस्से में भी यह फैल गया है। होली बसंत के आगमन, सर्दियों का अंत, प्यार खिलने का जश्न मनाती है। कई लोगों के लिए यह दूसरे से मिलने, खेलने, हंसने, भूलने और माफ़ करने, टूटे हुए रिश्ते को सुधारने का उत्सव का दिन होता है। ऐसे देखा जाता है कि जिस दिन भी हमें खुशी मिलती है, समझिए कि उसी दिन को होली कहते हैं, ठीक है। जिस दिन हमें खुशी मिल जाए, जो चीज़ प्राप्त हो जाए, उसी दिन गुलाल लोग लगाते हैं, होली खेलते हैं। तो होली का अर्थ ही है आनंद, खुशी।
होली एक प्राचीन भारतीय धार्मिक त्यौहार है जो भारत के बाहर भी लोकप्रिय हो गया है। भारत और नेपाल के अलावा सूरीनाम, गुयाना, त्रिनिंदा त्रिनी त्रिनिदाद और टोबैगो जो दक्षिण अफ्रीका में, दक्षिण अमेरिका में यह देश है, जमैका, दक्षिण Africa, Mauritius, Fiji, Malaysia, Singapore, United Kingdom जैसे देशों में दक्षिण एशियाई प्रवासी इस त्यौहार को मनाते हैं। इसके साथ साथ संयुक्त राज्य America, Netherland, Canada, Australia, New Zealand में भी मनाया जाता है। हाल ही के वर्षों में यह त्यौहार यूरोपीय और उत्तर अमेरिका कुछ हिस्से में प्यार, उल्लास और रंगों के बसंत उत्सव के रूप में फैल गया है। मथुरा के आसपास जो है इसका कुछ अलग ही रूप होता है। इस इस क्षेत्र को जो है ब्रिज क्षेत्र कहते हैं। उसमें उत्सव एक सप्ताह से अधिक समय तक चलता है और अनुष्ठान रंगों के साथ खेलने से परे हैं। एक दिन शामिल है जहां पुरुष ढाल के साथ घूमते हैं और महिलाएं उन्हें अपनी ढाल पर लाठी से पीटने का अधिकार होता है, जिसे लाठमार होली कहा जाता है। यह मथुरा में मनाया जाता है। इसके साथ साथ दक्षिण कोरिया में भी ऐसे ही होली मनाया जाता है जो जिसे मड फेस्टिवल कहा जाता है। हर साल जुलाई में यहाँ लोग एक दूसरे के ऊपर रंग की जगह कीचड़ फेंकते हैं। ठीक है, तो हमारे यहाँ जो है रंग और गुलाल से होली खेला जाता है, वहाँ पर कीचड़ फेंका जाता है। लगभग लगभग सेम चीज़ है दक्षिण कोरिया में भी। और उसके साथ साथ स्पेन में टमाटर के साथ खेला जाता है। यह भी कह सकते हैं होली का ही एक प्रकार का रूप है। और रोम में भी holika dahan किया जाता है और कार्यक्रम जो है आयोजित किया जाता है। इस दिन भी लोग नाचते गाते हैं और एक दूसरे के साथ खूब इंजॉय करते हैं। ऑस्ट्रेलिया के लोग तरबूजे के साथ खेलते हैं। ऐसा भारत जैसा होता नहीं है, लेकिन भारत के समतुल्य जो है कह सकते हैं, इस होली के पर्व के जैसा कह सकते हैं, इस देश में भी मनाया जाता है। अब देखिए इसका जो ऐतिहासिक कहानी है यह कहाँ से आता है, किस क्यों मनाते हैं, इसका धार्मिक परंपरा किस तरह से है। कहा जाता है कि हिंदू मतलब सनातन धर्म में जो भगवान विष्णु हैं वो और उनके भक्त जो प्रहलाद है उसके रूप में भी यह अच्छा बुराई पर अच्छाई के जीत के रूप में मनाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि प्रहलाद जो था भगवान विष्णु का भक्त था और उसके पिता जो थे हिरण्यकश्यपु, उनको एक वरदान मिला था कि ना उसे कोई दिन में मार सकता है, ना रात में, ना धरती पर, ना आकाश में, ना कोई अस्त्र से, ना शस्त्र से, और ना ही कोई देवता या मानव या जंतु मार सकता है। इससे वह समझ गया था कि हम ही जो है सबसे शक्तिशाली है, हम भगवान हैं। लेकिन उनका ही बेटा जो प्रहलाद था वह विरोध करता था। वह कहता था कि जो भगवान है वे सर्वशक्तिमान है, उनके ही पूजा करता था। तो उस पर बहुत सारे अत्याचार किए अपने ही पुत्र पर, और लास्ट में जो है उसको खंभे से बांध करके और उसको कहा कि बुलाओ अपने भगवान को। भगवान आते हैं, उस खंभे में भी रहते हैं और उसका वध करते हैं। उस रूप में भी मनाया जाता है। और उसकी एक बहन जो थी हिरण्यकशिपु की होलिका, वे उसको वरदान मिला था कि आग से वे नहीं जलती। तो प्रहलाद को जलाने के प्रयास में वे भी जाती है और जल जाती है खुद ही। ऐसा कहा जाता है कि जो लोगों को बुराई करता है उसके लिए वरदान भी श्राप बन जाता है। उसके रूप में जो है holika dahan मनाया जाता है। यह एक कहानी प्रचलित है। दूसरा कहानी है कामदेव और रति का। यह शैववाद और शक्तिवाद से संबंधित है। इसमें यह मान्यता है कि भगवान शिव को जो है ध्यान योग में रहते हैं, जिसे देवताओं ने कामदेव को बोलते हैं कि आप शिव, भगवान शिव का ध्यान तोड़िए, जिसके चलते जो है जो एक दैत्य था उसको मारना था और उसके लिए यह जरूरी था कि उनके शिव पार्वती के पुत्र हो। और उसमें कामदेव जो है तीर मारते हैं और शिव का जो है भगवान शिव का ध्यान टूटता है, जिसके कारण जो कामदेव हैं वे भस्म हो जाते हैं। और फिर रति जो है रोने लगती है और काफ़ी विलाप करने के बाद जो है भगवान शिव उनको जिंदा कर देते हैं। उस खुशी में भी यह त्यौहार मनाया जाता है। और यह त्यौहार जो है हिंदुओं के अलावा भी जैसे जैन हो गए और बौद्ध, इन लोगों के द्वारा भी मनाया जाता है, सिखों के द्वारा भी मनाया जाता है। और भारत में इतिहास देखा जाए तो मुग़ल काल में भी इसे धूमधाम से मनाया जाता था और सम्राट जो है सभी जातियों के लोगों से रंग फेंकवा सकते थे, वे रंग खुद ही खेलते थे। इसमें अकबर, जहांगीर, शाहजहाँ सब लोग खेलते थे। सिकंदर लोदी भी जो है होली के त्यौहार में मौजूद होता था और खेलता था। फिर जा कर के औरंगजेब ने इसे प्रतिबंध लगा दिया था। फिर उसके बाद जो मुग़ल शासक आए वे लोग भी होली खेलते थे। Thank you.